यहाँ पर भैया वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि काफ़ी सारे लोग ने यार कमेंट करते हैं कि तुम Realme X2 और X2 Pro के रिगार्डिंग वीडियो क्यों नहीं बनाते। तो मैं आपको बता दूं Realme X2 और X2 Pro के रिगार्डिंग ना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं आता है। तो मैं क्या वीडियो बनाऊँ, वीडियो बनाने के लिए कोई टॉपिक तो होना चाहिए ना। मतलब Realme X2 और X2 Pro के रिगार्डिंग ज़्यादा इन्फॉर्मेशन बाहर निकल के नहीं आता है, तो इस वजह से भैया वीडियो भी कम देखने को मिलता है। तो Realme X2 के लिए जब कोई न्यूज़ आएगा तो उसके बारे में आपको ज़रूर से बताऊंगा। चाइना में जब अपडेट रोल आउट होगा तो उसके बारे में आपको ज़रूर से बताऊंगा कि चाइना में क्या कुछ रोल आउट हुआ है और इंडिया में क्या कुछ आएगा। तो रोल आउट होने तो पहले उसके बाद मैं ज़रूर से वीडियो बनाऊंगा। और जहाँ तक बात है Realme X2 Pro की, तो Realme X2 Pro के रिगार्डिंग मैं वीडियो बना चुका हूँ। मतलब Realme X2 Pro में जुलाई के महीने में कौन सा अपडेट आने वाला है उसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है। ऊपर आई बटन में उस वीडियो का लिंक देता हूँ, जाके चेकआउट कर सकते हो। अब सीधा भैया स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो नमस्कार दोस्तों, rocko rj आपका स्वागत है और इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हूँ यहाँ पे Realme 3 Pro, 5 Pro, X और XT के जुलाई 2020 के सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Realme 3 Pro, 5 Pro, X और XT के अंदर जुलाई के महीने में कौन सा अपडेट आने वाला है, मतलब ऑफिशियल फीचर्स के बारे में बताऊंगा, ठीक है। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था वहाँ पे मैंने एक्सपेक्टेड फीचर्स के बारे में बात किया था, मतलब कौन से कौन से फीचर्स आ सकता है। लेकिन इस वीडियो में आपको जो बताऊंगा ना वो सब कुछ ऑफिशियली कंफर्म्ड है, क्योंकि जो अपडेट है ना वो ऑलरेडी चाइना में रोल आउट हो चुका है। और आप सभी को बताइए कि जब भी चाइना में कोई अपडेट आता है तो वही सेम अपडेट या फिर उसी से मिलता जुलता अपडेट हमें इंडिया में भी देखने को मिल जाता है। और Realme 3 Pro, 5 Pro, X, XT इन चार डिवाइसों के अंदर ना एग्जैक्ट सेम अपडेट आता है। मतलब हर महीने जब से Realme UI का अपडेट मिला है ना इन चार डिवाइसों को, हर महीने सेम टू सेम अपडेट देखने को मिलता है। तो चाइना में भैया ऑलरेडी अपडेट रोल आउट हो चुका है और उसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा, मतलब क्या कुछ चेंज लॉग है उसी के बारे में बताऊंगा। और ये जो सेम अपडेट है ना ये हमें इंडिया में देखने को मिलेगा Realme 3 Pro, 5 Pro, X और XT के अंदर। लेकिन चेंज लॉग बताने से पहले अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दो। एम करते हैं 300 लाइक्स की, उम्मीद है आप कर ही दोगे। अब जहाँ तक बात है भैया वर्जन की, सबसे पहले वर्जन के बारे में बात करते हैं। देखो Realme 3 Pro को मिलेगा C.07 का अपडेट, Realme X और 5 Pro को मिलेगा C.05 का अपडेट और Realme XT को मिलेगा C.06 का अपडेट। जहाँ तक बात है चेंज लॉग की, तो सबसे पहले आपको मिलेगा यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर Realme Link app। अब मैं आपको बता दूं Realme Link app India में ऑलरेडी मिल चुका है, चाइनीज वेरिएंट के अंदर नहीं मिला था, तो इस वजह से चेंज लॉग के अंदर मेंशन है एडेड Realme Link app, लेकिन Realme Link app already मिल चुका है इंडियन वेरिएंट के अंदर। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, तो ब्लूटूथ के अंदर आप पढ़ सकते हो added Bluetooth headset popup function. मतलब कि जब भी आप अपने Realme 3 Pro, 5 Pro, X और XT के साथ में कोई वायरलेस ईयरबड्स को कनेक्ट करोगे, मतलब कोई ब्लूटूथ हेडफोन या फिर जो भी ईयरबड्स वगैरह आते हैं ना, मतलब Realme की तरफ से, मतलब Realme के ब्रांडिंग के साथ में आने वाले जो ट्रूली वायरलेस ईयरबड्स है ना, उसको अगर आप कनेक्ट करोगे ब्लूटूथ के जरिए तो आपको भैया एक पॉपअप देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली आपके पास Realme Link app होना चाहिए, तभी जाके आपको वो पॉपअप देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों साथ में ब्लूटूथ के अंदर एक बग था जिसको फिक्स कर दिया है, जो कि यहाँ पे है fix the problem of Returning to the previous layer during Bluetooth search, uh, the interface shows that no Bluetooth device was found. तो यहाँ पे भी एक ब्लूटूथ के अंदर बग था जिसको फिक्स कर दिया है। साथ में दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, तो गेम स्पेस के अंदर added the function of displaying uh, barrage messages in games। अब बैरेज मैसेजेस क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था टू पॉइंट मतलब गेम स्पेस के रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया था 2.0.33 वाला आई थिंक गेम स्पेस था, नहीं 2.0.30 वाला गेम स्पेस था। वहाँ पे भाई एक फीचर ऐड हुआ था जो कि था बुलेट नोटिफिकेशन, ठीक है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में देता हूँ, जाकर चेकआउट कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के बाद में आप अच्छे तरीके से समझ जाओगे कि बुलेट नोटिफिकेशन क्या है। तो वो जो बुलेट नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन है ना, वो अभी ऐड कर दिया गया है गेम स्पेस के अंदर। अब चाइना में भैया ये फीचर बैरेज मैसेजेस के नाम से ऐड हुआ है और इंडिया में जब ये आएगा तब बुलेट नोटिफिकेशन के नाम से ऐड होगा। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, तो गेम स्पेस के अंदर कुछ बग्स थे जिसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है, जहाँ पर आप पढ़ सकते हो fix the issue that the low probability call did not take effect after the game space blocked the notification. मतलब कि यार गेम स्पेस के अंदर एक बग था, जब भी आप गेम स्पेस के डैशबोर्ड के जरिए किसी भी कॉल को ब्लॉक करते थे ना, तो उसके बाद में भी आपके पास कॉल आता था। तो उस वाले इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है और साथ में fix the problem of abnormal function status after uninstalling the game space. Game space को अनइंस्टॉल करने के बाद में यहाँ पे कुछ इश्यूज वगैरह आ रहे थे जिसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है। यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, तो कैलेंडर के अंदर यहाँ पे कुछ चेंज वगैरह किया गया है, लेकिन मैं आपको बता दूं इंडिया में रियलमी की तरफ से कोई भी ऑफिशियल कैलेंडर ऐप नहीं है। इंडिया में जो कैलेंडर ऐप है ना वो गूगल के द्वारा आता है, ठीक है। इंडिया में मतलब Realme X three Pro, five Pro और XT के अंदर गूगल कैलेंडर आता है, इंडियन वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूँ। चाइना में भैया रियलमी का खुद का कैलेंडर वाला ऐप है, तो ये जो चेंज है ना, मतलब ये जो चेंजेस है ना जो कैलेंडर के अंदर किया गया है, ये आपको इंडिया में नहीं मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, जो कि यहाँ पे है रिकॉर्डिंग के अंदर added recording to text function. अब इसके रिगार्डिंग मुझे कुछ समझ में नहीं आया, जब इंडिया में आएगा तो इसके बारे में डिटेल में बात करूँगा। देखो जब भी इंडिया में आता है ना तो उसके बाद में हम रिव्यू वीडियो बनाते हैं, तो उस रिव्यू वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि ये added recording to text function का काम क्या है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, तो वो यहाँ पे है स्टिकी नोट के अंदर। अब स्टिकी नोट भी इंडिया में नहीं है। स्टिकी नोट्स के मतलब एज अ ऑल्टरनेटिव आपको मिलता है गूगल कीप। तो इंडिया में मतलब इंडियन वेरिएंट्स के अंदर आपको गूगल कीप देखने को मिलता है, लेकिन चाइनीज़ वेरिएंट में आपको स्टिकी नोट देखने को मिलता है। तो ये जो चेंज है ना, मतलब ये जो चेंजेस है ना, ये भी आपको नहीं मिलेगा इंडिया के अंदर। यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, तो Realme लैब के अंदर कुछ नए फंक्शन ऐड होने वाला है। देखो Realme लैब के अंदर करेंटली डुअल मोनो ऑडियो करके एक फीचर है, आई थिंक उस फीचर को ना स्टेबल करवा दिया जाएगा, ठीक है। मतलब जैसे कि कलर ओएस सिक्स में, कलर ओएस सिक्स में जब Realme लैब आया था स्टार्टिंग मतलब शुरू शुरू में, तो वहाँ पे डार्क मोड वाला ऑप्शन था, Realme लैब के अंदर डार्क मोड देखने को मिलता था। लेकिन Realme UI 1.0 का अपडेट मतलब Realme UI 1.0 update आने के बाद में उस डार्क मोड को स्टेबल कर दिया गया। तो अभी भैया वहाँ पे आपको डुअल मोनो करके एक फीचर देखने को मिलता है, डुअल मोनो ऑडियो करके एक फीचर देखने को मिलता है।
जो कि आई थिंक स्टेबल हो जाएगा। और उसके आ, मतलब Realme लैब के अंदर अभी आपको added night super stand by, optimize the problem of night stand by power down quickly. शायद कोई नाइट सुपर स्टैंड बाई करके मोड आने वाला है Realme लैब के अंदर। इसके रिगार्डिंग ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, इंडिया में आने के बाद में मैं आपको बताऊंगा, एकदम डिटेल में बताऊंगा। और साथ में optimize the smooth sliding screen function, इसके रिगार्डिंग भी फिलहाल आ, कुछ नहीं पता। इंडिया में आने दो बस, उसके बाद में आपको बताइए रिव्यू वीडियो के अंदर हम सब कुछ डिटेल में बताते हैं। तो इंडिया में आने दो, उसके बाद में मैं आपको ज़रूर से बताऊंगा। कहने का मतलब Realme लैब के अंदर जो डुअल मोनो वाला मतलब डुअल मोनो ऑडियो का जो फीचर है ना, उसको स्टेबल करवा दिया जाएगा और वहाँ पे आपको नाइट सुपर स्टैंड बाई करके कोई फीचर देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, जो कि यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर ऑप्टिमाइज स्क्रीन रिकॉर्डिंग फंक्शन। अब ये जो फंक्शन है ना, ये ऑलरेडी आ चुका है इंडियन वेरिएंट के अंदर जून के महीने के अपडेट के जरिए। मतलब कि आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर कस्टम बिटरेट का सपोर्ट देखने को मिलता है, इसके अलावा कस्टम रेजोल्यूशन का सपोर्ट देखने को मिलता है। साथ में जो आ, मतलब फ्लोटिंग बटन आता था ना रिकॉर्डिंग करने के टाइम पे, उसको भी छोटा कर दिया है। और अभी आप इंटरनल और एक्सटर्नल ऑडियो को एक ही साथ एक ही टाइम पर रिकॉर्ड भी कर सकते हो। तो ऑप्टिमाइज स्क्रीन रिकॉर्डिंग फंक्शन ये ऑलरेडी आ चुका है Realme 3 Pro, 5 Pro, X और XT के अंदर। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी सारे बग को यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। मतलब बहुत लंबी चेंज लगी यार, मैं पढ़ के बिल्कुल भी सुनाने वाला हूँ नहीं, आप स्क्रीन के ऊपर फिलहाल देख सकते हो। काफ़ी सारे बग थे जिसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है, जहाँ पे सिस्टम के अंदर कुछ बग्स थे, इन्फॉर्मेशन के अंदर कुछ बग्स थे, सॉफ्टवेयर स्टोर के अंदर कुछ बग था, साथ में इंटरनेट के अंदर कुछ बग था जिसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है। फाइनली चार्ज के अंदर भी कुछ बग था, उसको भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। तो कहने का मतलब काफ़ी सारे बग को यहाँ पे फिक्स किया जाएगा। इस बार जो अपडेट आने वाला है ना, वो काफ़ी तबाही वाला अपडेट होगा। साथ में दोस्तों बात करते हैं लास्ट चेंजेस की, जो कि यहाँ पे है अपडेटेड एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच। मतलब आपको मिल जाएगा जुलाई के महीने का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच, जो कि यहाँ पे ऑब्वियसली होने वाला है फिफ्थ जुलाई 2020 की। तो ये जो चेंज लॉग है ना, मतलब ये जो अपडेट है ना, फिलहाल रोल आउट किया गया है Realme X Chinese variant के अंदर। और जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि Realme 3 Pro, 5 Pro, X और XT के अंदर ना एग्जैक्ट सेम अपडेट देखने को मिलता है। मतलब जब से Realme UI का अपडेट रोल आउट हुआ है ना इन चार डिवाइसों के अंदर, तब से यार इन चार डिवाइसों को exact same to same update देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ यार मैं आपको बता दूं कि जब भी चाइना में कोई अपडेट आता है तो वही सेम अपडेट हमें इंडिया में भी देखने को मिल जाता है। तो कहने का मतलब इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी फीचर्स के बारे में बताया या फिर जितने भी फिक्सेस के बारे में बताया ना, वो सब कुछ आपको इंडिया में देखने को मिलेगा जुलाई के महीने के अपडेट के जरिए। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बता दिया है कि Realme 3 Pro, 5 Pro, X और XT के अंदर जुलाई के महीने में कौन सा अपडेट आने वाला है और सब कुछ ऑफिशियली है। लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो जाके चेकआउट कर सकते हो, लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जहाँ तक बात है अपडेट कब रोल आउट होगा इंडिया के अंदर, तो थर्टी फर्स्ट जुलाई से पहले जो अपडेट है उसको रोल आउट कर दिया जाएगा और उसके बाद में धीरे धीरे सभी को मिल जाएगा। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए आ गए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर उस ऑल वाले बटन पर क्लिक कर देना, क्योंकि मैं यहाँ पे रोजाना ऐसे ही वीडियोस लेके आता रहता हूँ। मिलता है आपसे अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ऐसे ही बने रहो, हमेशा स्मार्ट रहिए।
So now I gotta say goodbye.